नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त है वनरक्षक राजेंद्र sanodiya। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए लेकर आया है MP GK का प्रैक्टिस सेट नंबर दो। इस प्रैक्टिस सेट में दोस्तों मैंने टोटल दस प्रश्न इंक्लूड किए हैं, तो आपको इन दस प्रश्नों को सॉल्व करना है और कमेंट करके बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। साथ ही दोस्तों हम इन क्वेश्चनों को सॉल्व करने के साथ साथ उनसे रिलेटेड जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट रहेंगे उनको वहां पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है दोस्तों, लास्ट तक देखना। और मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि जो भी स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर MP forestguard के एग्जाम में MP GK आएगा कि नहीं आएगा, तो मैं उनको बता देना चाहता हूं कि हंड्रेड परसेंट MP GK आएगा और इंडिया जीके आएगा। तो अब आपके पास चालीस पचास दिन बचे हैं, ठीक है। इतने दिन में दोस्तों आपको पांच सब्जेक्ट भी पढ़ना है, तो आप क्या करो, हल्का हल्का लूसेंट पढ़ लो, ठीक है। और MP GK पे विशेष रूप से फोकस करो, MP GK प्लस एमपी का करंट अफेयर्स, पहली चीज। दूसरी चीज याद रखना दोस्तों कि MP forestguard का जो एग्जाम है टोटल बेस्ड ऑन क्या है, फैक्ट। ये फिर फैक्ट मांगता है, यहाँ पर कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट कोई काम नहीं आता, ठीक। अगर कॉन्सेप्ट्स मैं पढ़ाऊंगा दोस्तों तो ऐसा नहीं है कि मैं कॉन्सेप्ट से नहीं पढ़ा सकता, मध्य प्रदेश की नदियां पर्वत सब चीज़ पढ़ा सकता हूँ मैं आपको कॉन्सेप्ट से, लेकिन उसमें आपका नुकसान होगा। कैसे? क्योंकि अगर मैं दोस्तों मध्य प्रदेश की नदियां पढ़ाऊंगा तो मध्य प्रदेश की नदियां पढ़ाने के लिए कम से कम डिटेल में दोस्तों आपको चार से पाँच घंटे की क्लास देखना पड़ेगा, ठीक है। तब जाके आप दोस्तों Mppsc का मेंस लिखने के लायक बनोगे। लेकिन हमें Mppsc का मेंस तो ना लिखना है, यहाँ पर हमें लिखना है क्या, हमें निकालना है MP forestguard का एग्जाम, ठीक है। और ये टोटल बेस्ड ऑन क्या होते हैं, फैक्ट। यहाँ हमें फैक्ट याद करना है। जितना ज़्यादा एमसीक्यू, जितने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव की प्रैक्टिस करोगे, जितने ज़्यादा क्वेश्चन और जितने ज़्यादा फैक्ट आपकी आंखों के सामने से गुजरेंगे, आपकी तैयारी उतनी ही स्ट्रांग रहेगी, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें और इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए दोस्तों टोटल अपना कंसंट्रेशन पढ़ाई पर रखें, ठीक है। ज़्यादा इधर उधर की बातों में मत रखें। अभी पटवारी का एग्जाम हो रहा है, पटवारी के एग्जाम से पहले किसी ने बताया था आपको कि कौन सा पैटर्न आएगा? फिर अब देखिए उसने जो एग्जामिनर हैं वो बहुत होशियार रहते हैं और बहुत होशियार लोगों को वहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पेपर बनाने के लिए बिठाया जाता है। वो सब स्टूडेंटों की जो डिमांड रहती है, मतलब स्टूडेंट क्या हो कर सकता है, कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले क्या कर सकते हैं। फिर भी देखिए दोस्तों कहाँ से क्वेश्चन लेके आते हैं। एमपी पटवारी का पेपर चालीस दिन चल रहा है और दो शिफ्ट हो रही है एक दिन में, मतलब अस्सी शिफ्ट में पेपर। तो आप बताइए एक शिफ्ट में दो सौ क्वेश्चन, तो अस्सी शिफ्ट में कितने क्वेश्चन हो गए? अब आप खुद अंदाज लगाइए। तो इतने क्वेश्चन बनाते हैं और एग्जाम कंडक्ट कराते हैं, तो फिर कहाँ से, कोई नहीं बता सकता आप भाई कहाँ से क्वेश्चन आएंगे कहाँ से नहीं आएंगे, ठीक है। लेकिन MP GK आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। MP GK नहीं पढ़ोगे तो आप कंपटीशन से बाहर हो जाओगे, ठीक है। क्योंकि इंडिया जीके जैसा आपकी हालत है वैसा सभी स्टूडेंट की हालत है। जिसने पहले से पढ़ चुका है उसकी बात अलग है, ठीक है। और यदि आपने पहले से इंडिया जीके लूसेंट वगैरह पढ़ी है तो फिर अभी आप सिर्फ MP GK पे कंसंट्रेट करो और जीके में ज़्यादा कंसंट्रेशन नहीं करना है। जीके में सिर्फ क्या करना है, आपको ऑब्जेक्टिव लगाना है, एमसीक्यू लगाना है और फैक्ट पे ध्यान देना है, ठीक है। ज़्यादा उसमें रिवीजन रिवीजन करने की जरूरत नहीं है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसी की रिवीजन करते रहो। बाकी दोस्तों आपको ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू, ज़्यादा से ज़्यादा नया फैक्ट सीखने का प्रयास करना है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक है, कैलाश सत्यार्थी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो याद रखना दोस्तों, कैलाश सत्यार्थी का जन्म मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में हुआ था। और कैलाश सत्यार्थी क्यों फेमस हैं? देखो, इनको 2014 में दोस्तों नोबेल पुरस्कार मिला था। क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार मिला था 2014 में, ठीक है। और किस चीज़ में मिला था? शांति के क्षेत्र में मिला था। और पाकिस्तान की दोस्तों एक मलाला यूसुफजई हैं, उनके साथ दोस्तों इन्हें क्या मिला था? नोबेल का शांति पुरस्कार मिला था 2014 में, ठीक है। एक चीज़ और याद रखना दोस्तों, एक आंदोलन है बचपन बचाओ आंदोलन। कौन सा आंदोलन? बचपन बचाओ आंदोलन, ठीक है। मैं सिर्फ बचपन लिख देता हूँ। तो बचपन बचाओ आंदोलन से कौन जुड़े हैं? तो कैलाश सत्यार्थी जुड़े हैं। कहाँ इनका जन्म हुआ था? मध्य प्रदेश के विदिशा में इनका जन्म हुआ था। तो याद रखना दोस्तों, कैलाश सत्यार्थी जी को जब से नोबेल पुरस्कार मिला है ना, तो उनके संबंध में कम से कम मेरे को लगता है MPPSC से लेके, ठीक है, व्यापम के जितने भी एग्जाम हुए हैं, लगभग लगभग हर एग्जाम में दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। और आपको ये क्वेश्चन पहले से पता रहा होगा, लेकिन हमें क्या करना है, हमें एक्स्ट्रा फैक्ट पे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों, नोबेल पुरस्कार विजेता जो है कैलाश सत्यार्थी, इनका जन्म विदिशा में हुआ, ये तो आपने जान लिए। लेकिन आपको विदिशा से संबंधित जो most very very most important fact रहते हैं, ठीक है, जिनसे बार बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, उनको भी एक बार आपको जानना जरूरी है। जैसे विदिशा का पुराना नाम पूछता है दोस्तों, तो भेलसा या बेसनगर जो होता है दोस्तों, विदिशा का पुराना नाम है, ठीक है। याद रखना दोस्तों, पुष्यमित्र शुंग, शुंग वंश के एक शासक थे, इन्होंने दोस्तों विदिशा को अपनी राजधानी बनाया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस शासक ने अपनी राजधानी विदिशा को बनाया था, तो पुष्यमित्र शुंग ने बनाया था, ठीक है। एक और चीज़ है दोस्तों, सम्राट अशोक, ठीक है, जिनने सांची स्तूप का निर्माण कराया था, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, सम्राट अशोक की पत्नी थी महादेवी और ये विदिशा की रहने वाली थी। कहाँ की रहने वाली थी? ये भी विदिशा की रहने वाली थी, ठीक है। और विदिशा में दोस्तों याद रखना, भागवत धर्म से संबंधित होलियोडोरस का प्रसिद्ध गरुड़ स्तंभ है। ये क्वेश्चन भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये चारों पांचों फैक्ट दोस्तों आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। मध्य प्रदेश की जनगणना 2011 के अनुसार किस जिले का, किस जिले में लिंगानुपात सर्वाधिक है या, या किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है पूछ रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपको पता होगा। तो याद रखना दोस्तों, सर्वाधिक लिंगानुपात है बालाघाट का, है ना। देखो लिंगानुपात क्या होता है, स्त्री और पुरुष की संख्या के अनुपात को लिंगानुपात कहते हैं। मान के चलो दोस्तों 1000 पुरुष हैं तो 1000 पुरुष में कितनी स्त्री हैं, या तो वो 1000 से कम भी हो सकती हैं या 1000 से ज़्यादा भी हो सकती हैं, ठीक है। तो पुरुष के रेशो में हम दोस्तों क्या कर सकते हैं, स्त्री की संख्या लेते हैं तो उसे लिंगानुपात कहते हैं, ठीक है। देखिए लिंगानुपात जो है दोस्तों याद रखना, मध्य प्रदेश का लिंगानुपात है 931। कितना है मध्य प्रदेश का? 931।
और भारत का भी याद रखना साथ में, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाओगे, 943, ठीक है। 2011 की जनगणना, अभी जनगणना नहीं हुई है इसलिए क्वेश्चन 2011 की जनगणना से ही आएंगे, ठीक है। तो याद रखना मध्य प्रदेश का लिंग अनुपात 931 है और भारत का 943 है। अच्छा, आपने जान लिया कि मध्य प्रदेश का सर्वाधिक लिंग अनुपात बालाघाट जिले का है, तो कितना है भाई? 1021, 1021 दोस्तों याद रखना मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले का लिंग अनुपात है, मतलब 1000 पुरुष पे क्या है, 1000 महिला वहां पर है। अच्छा, न्यूनतम लिंग अनुपात कहाँ पर है? तो आपको पता होना चाहिए कि न्यूनतम लिंग अनुपात दोस्तों याद रखना भिंड जिले का है। कौन से जिले का है? भिंड जिले का, और सिर्फ 837 महिलाएं हैं वहां पर 1000 पुरुष पर, ठीक है। तो याद रखना ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला मैंने बता दिया बालाघाट 1021 है ना। बालाघाट शहर दोस्तों याद रखना बैनगंगा नदी के किनारे है, ठीक है, आपको ये चीज़ें पता होना चाहिए, ठीक है। तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तो बालाघाट जिले में होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश की सबसे पहली नहर दोस्तों याद रखना बैनगंगा नहर का जो थी कहाँ पर है? बालाघाट में स्थित है। अच्छा, कमेंट करके बताना, मैंने पढ़ा चुका हूँ कि इसका निर्माण कब किया गया था, ठीक है, कब निर्माण किया गया था, जो मध्य प्रदेश की सबसे पहली नहर थी बैनगंगा नहर, इसका निर्माण कब किया गया था, ठीक, कमेंट करके बताना, ठीक। अभी मैंने पिछली दो चार क्लासों में इसको पढ़ाया हूँ, ठीक है। अच्छा, बैनगंगा नदी पर कौन सा बांध स्थित है? तो धुती बांध स्थित है। और किरनापुर दोस्तों याद रखना एक औद्योगिक विकास क्षेत्र है जो कहाँ पर स्थित है? बालाघाट जिले में स्थित है। ये सारे fact very very most important है MP forestguard परीक्षा की दृष्टि से, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 है, मध्य प्रदेश में प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व क्या है? बायोस्फीयर रिजर्व को हिंदी में बोलते हैं जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। क्या बोलते हैं? जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र बोलते हैं। तो याद रखना दोस्तों, प्रथम पूछ रहा है तो प्रथम है पचमढ़ी। पचमढ़ी को बनाया गया था 1999 में, और पचमढ़ी कौन से जिले में है? होशंगाबाद जिले में है। दूसरा दोस्तों याद रखना अमरकंटक या अचानक मार जो है, ये अपना दूसरा बायोस्फीयर रिजर्व है मध्य प्रदेश का, इसको 2005 में बनाया गया था। और तीसरा दोस्तों पन्ना दोस्तों याद रखना, इसको भी 2005 में घोषित किया गया था, ठीक है। यूनेस्को की सूची में इन्हें अभी पन्ना को हाल ही में 2020 में दोस्तों यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट मैंने जब मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान पढ़ाया था तो वहाँ बताया था, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में प्रेजेंट टाइम में 3 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, ठीक है। नई सूची आती रहती है जाती रहती है, लेकिन क्लियर समझ में नहीं आता। लेकिन ये ओल्ड क्वेश्चन पेपर उठा के लाया हूं मैंने, तो आपको रखना है याद कि यहाँ पर हमें याद रखना है कि मध्य प्रदेश में 3 बायोस्फीयर रिजर्व है, पचमढ़ी, अमरकंटक और पन्ना, ठीक। यदि उसमें पूछ ले क्वेश्चन की कौन सा नहीं है, ठीक है, कौन सा कब बना, तो पचमढ़ी 1999 बता दिया मैंने, है ना। इसके बाद अचानक मार जो है अमरकंटक 2005 में और पन्ना 2005 में, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व पूछा तो पचमढ़ी, प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान पूछ ले तो डिंडोरी याद रखना दोस्तों, जिसे हम फासिल राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं। और कौन से जिले में स्थित है ये? जिला तो इसका डिंडोरी है। अच्छा, इसका नाम क्या है? इसको फासिल राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं, ठीक है, घुघुआ राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं, ठीक है।
तो ये सब आपको याद रखना है। अच्छा प्रथम अच्छा प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान पूछ रहा है तो दूसरा कौन सा है? डायनासोर। कहाँ पर है? डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान धार जिले में स्थित है, ठीक है। अच्छा प्रथम टाइगर प्रोजेक्ट कहाँ पर है? तो याद रखना दोस्तों मध्य प्रदेश का प्रथम टाइगर प्रोजेक्ट कान्हा केसरी राष्ट्रीय उद्यान मंडला, और मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। कहाँ से? यही कान्हा टाइगर रिजर्व से, ठीक है। अच्छा प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कान्हा केसरी है दोस्तों, याद रखना 1955 में बना था, है ना। और प्रथम मातृभूमि लिख गया यहाँ पर, ये आर्द्र भूमि है। प्रथम आर्द्र भूमि रामसर क्षेत्र कौन सा था दोस्तों? तो याद रखना भोजताल है, ठीक है। कहाँ पर स्थित है? भोपाल में। आर्द्र भूमि ऐसा लिखते हैं, ठीक है, आर्द्र भूमि है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा गुरुद्वारा कहाँ पर स्थित है? गुरुद्वारा, मंदिर, मस्जिद, इनसे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा गुरुद्वारा याद रखना दोस्तों ग्वालियर में स्थित है। कौन सा उसका नाम है? बंदी छोड़। कौन सा? बंदी छोड़ ग्वालियर में स्थित है, ठीक है। चलिए कौन सा महल है ग्वालियर में? जय विलास महल, ठीक है। तो उसके अंदर ये स्थित है, आपको मैंने अभी पिछली एक दो क्लास में पढ़ाया था, है ना, तो याद रखना। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा गुरुद्वारा बंदी छोड़ ग्वालियर। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद ताजुल मस्जिद भोपाल। सबसे छोटी मस्जिद पूछे तो ढाई सीढ़ी मस्जिद, ये भी भोपाल में है। और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मंदिर पूछे तो खजराना जो कि इंदौर में है। और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा चर्च दोस्तों याद रखना ये भोपाल में स्थित है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश के किस जिले में शीशे के भंडार पाए जाते हैं? तो याद रखना दोस्तों शीशे के भंडार पाए जाते हैं मध्य प्रदेश के दतिया जिले में। कहाँ पर पाए जाते हैं? दतिया जिले में पाए जाते हैं। देखिए दोस्तों मध्य प्रदेश में जो शीशा है ना होशंगाबाद जिले में पाया जाता है और दतिया जिले में पाया जाता है, लेकिन सर्वाधिक पूछा जाए तो दतिया, ठीक है। शीशा का प्रमुख अयस्क होता है दोस्तों गैलेना। क्या होता है? गैलेना। और मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सोना, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि किस जिले में पाया जाता है, तो याद रखना दोस्तों सीधी एक जगह है दोस्तों, सीधी में मझोली करके वहां पर सर्वाधिक सोना पाया जाता है, ठीक है। और भी चीजें हैं, ठीक है, लेकिन हमें क्या करना है, अभी सर्वाधिक पूछा है तो सर्वाधिक का फैक्ट याद रखना है, ठीक। सर्वाधिक सोना सीधी जिले में पाया जाता है, ठीक है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक रॉक फॉस्फेट कहाँ पर है? तो झाबुआ जिले में पाया जाता है। और यूरेनियम दोस्तों याद रखना मध्य प्रदेश में केवल शहडोल जिले में पाया जाता है, इसलिए शहडोल को यूरेनियम जिला भी कहा जाता है, ठीक। ये तीन आपको याद रहना चाहिए कि रॉक फॉस्फेट झाबुआ, यूरेनियम शहडोल, और ये कौन सा याद रहना चाहिए आपका जो सीसा वाला बताया मैंने, सीसा दतिया, ठीक। ये तीन fact very very most important है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चूलिया जलप्रपात है किस नदी पर स्थित है? तो याद रखना दोस्तों चूलिया जलप्रपात जो है चंबल नदी पर स्थित है। कहाँ से निकलती है चंबल नदी? जानापाव पहाड़ी महू इंदौर से, ठीक। तो याद रखना दोस्तों पहली चीज तो आपको याद रखना है कि जो चूलिया जलप्रपात है ना ये चंबल नदी पर स्थित है। अच्छा चंबल नदी पर और कौन कौन सा जलप्रपात है? तो एक पताल पानी है। कौन सा है? पताल पानी। अच्छा एक और है झाड़ीदा है। कौन सा? झाड़ीदा है, ठीक है। एक और है दोस्तों याद रखना शीतला माता। कौन सा? शीतला माता, ठीक। ये सब कहाँ पर है? शीतला माता ये कहाँ पर है? ये भी आपका चंबल नदी पर स्थित है। और ये पाताल पानी, झाड़ीदार, शीतला माता तीनों इंदौर में स्थित है। और ये चूलिया ये भी चंबल में है, लेकिन ये कहाँ पर है? कोटा राजस्थान में स्थित है, ठीक है। अच्छा इसके अलावा याद रखना दोस्तों कि गांगुलपारा जलप्रपात, कौन सा जलप्रपात? गांगुलपारा। गांगुलपारा जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना दोस्तों बालाघाट जिले में स्थित है पहली चीज। और बालाघाट में कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो बैनगंगा नदी पर स्थित है, ठीक। ये सब आपको क्या करना है, फैक्ट है, याद रखना है, है ना।
चूलिया जलप्रपात दोस्तों याद रखना चंबल नदी पर स्थित है। सहस्त्रधारा जलप्रपात महेश्वर में स्थित है दोस्तों, और ये भी नर्मदा नदी में स्थित है, ठीक है। कपिल धारा, धुआंधार और मानधाता। कपिल धारा दोस्तों अमरकंटक, धुआंधार दोस्तों जबलपुर और मानधाता जलप्रपात खंडवा में स्थित है और ये सब कहाँ पर है? नर्मदा नदी में स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात पूछा जाए दोस्तों तो बहुटी जलप्रपात याद रखना रीवा जिले में स्थित है और सेलर नदी पर बना हुआ है। बीहड़ नदी मत लगाना भाई, है ना, सेलर नदी पर बना हुआ है और इसकी ऊंचाई 198 मीटर मतलब एक सौ अंठानवे मीटर है, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना दोस्तों, भारतीय नाम सोच के दिल्ली मत लगाना, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल में स्थित है। Very very most important question. भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल में उन्नीस सौ अट्ठासी में बनाया गया था। और काली मिट्टी को दोस्तों कपासी मिट्टी भी कहा जाता है, रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है, चेरनोजम भी कहा जाता है, ठीक। ये सब मैंने इतने सारे फैक्ट पहले पढ़ा चुका हूँ, लेकिन मैं थोड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट को डालने का प्रयास करता हूँ जो दिखने में आसान होते हैं और क्वेश्चन पूछे जाते हैं नॉर्मली। जैसे काली मिट्टी को कपासी मिट्टी कहा जाता है, ये आपको पता है, ठीक है, आपने पढ़े होंगे थोड़ा बहुत तो आपको पता होगा, लेकिन इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। चावल की खेती के लिए दोस्तों लाल पीली मृदा उपयुक्त होती है। कौन सी मृदा उपयुक्त होती है? लाल पीली मिट्टी जो होती है दोस्तों चावल की खेती के लिए। जैसे मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र जो बघेलखंड क्षेत्र है दोस्तों, वहां पर क्या होता है, चावल की खेती सबसे ज्यादा होती है। मध्य प्रदेश में चंबल नदी द्वारा दोस्तों याद रखना मृदा अपरदन होता है और सर्वाधिक प्रभावित जिले की बात करें तो भिंड, मुरैना, श्योपुर, ठीक। चंबल के डाकू वाला जो आपने सुना होगा ना, तो वहां पर क्या होता है, मृदा अपरदन के कारक बन जाते हैं, बीहड़ बन जाते हैं, ठीक है, और नाली का अपरदन जिसे हम कहते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, चंबल नदी के कारण होते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, मध्य प्रदेश में भौगोलिक संकेतक प्राप्त बाघ प्रिंट कहाँ तैयार किए जाते हैं? ठीक है, अभी एमपी पटवारी में क्वेश्चन आया था दोस्तों चिन्नौर चावल, और मेरा वीडियो जाके देखना एमपी एमपी MP GK का, कम से कम मैंने अप्रॉक्सीमेटली तीन या चार महीने पहले MP GK पढ़ाया था, तो जिसमें जीआई टैग पढ़ाया था पूरे, ठीक। तो सारे क्वेश्चन वहां से फंसे हुए हैं, ठीक है। तो जीआई टैग चिन्नौर चावल बालाघाट का है, वो क्वेश्चन फंसा है। तो मध्य प्रदेश में भौगोलिक संकेतक प्राप्त बाघ प्रिंट कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना दोस्तों धार जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? धार जिले में, है ना। अब देखिए चंदेरी साड़ी अशोकनगर के लिए जी आई जी I tag है, इसको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ये आपको पता है, क्योंकि चंदेरी का मेला भी कहाँ लगता है, चंदेरी का मेला भी कहाँ लगता है, अशोकनगर में लगता है। चंदेरी का नहीं भाई, जागेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है, चंदेरी में लगता है। और अशोकनगर में दोस्तों चंदेरी साड़ी फेमस है और वहां पर दोस्तों उसको क्या है, जीआई टैग दिया गया है, ठीक है। चमड़े के खिलौने इंदौर के लिए जीआई टैग है। बाघ प्रिंट धार, महेश्वर साड़ी जो है दोस्तों खरगोन का जीआई टैग, रतलामी सेब को दोस्तों रतलाम, ठीक। कड़कनाथ मुर्गा झाबुआ याद रखना, अलीराजपुर नहीं है, झाबुआ, ठीक है। और चिन्नौर चावल बालाघाट। तो इतने सारे आपको फैक्ट याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी जनजाति लोहासुर को अपना देवता मानती है? देखो भाई ये क्वेश्चन एमपीपीएससी में पूछा जा चुका है, ठीक है, एमपीपीएससी में पूछा जा चुका है। तो याद रखना जब ये क्वेश्चन एमपीपीएससी में आया था ना, मैं आपको एक चीज़ ईमानदारी के साथ बताना हूँ, ठीक है। मैं बहुत दिनों से ए, मतलब पढ़ा पढ़ाई लिखाई से जुड़ा हुआ हूँ, ठीक। तो ये जो क्वेश्चन था ना लोहासुर वाला, जब एमपीपीएससी में पूछा गया था इसको, ठीक है, तो एमपीपीएससी में जब पूछा गया इसको 2017-18 के लगभग, तो उससे पहले ये लोहासुर किसी किताब में देखने को नहीं मिलता था। मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, ठीक। लोहासुर किसी भी किताब में देखने को नहीं मिलता था और जैसे ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, पता नहीं कहाँ से ये क्वेश्चन बनाने वाले क्वेश्चन उठा के लाते हैं और फिर सारी किताब वाले उनको लिख देते हैं, ठीक। यही सच्चाई है और सच्चाई यही है कि जो क्वेश्चन रिपीट होते हैं ना, वही पुस्तक में फैक्ट बन के लिखते हैं पुस्तक लिखने वाले, और वहीं से क्या होते हैं, क्वेश्चन आते हैं तो आपसे बनते हैं, और यदि अदर जगह से क्वेश्चन आते हैं तो नहीं बनते, ठीक। पता नहीं कहाँ कहाँ से सर्च करके लाते हैं वो, तो वो क्वेश्चन आपसे नहीं बनेंगे, सबसे नहीं बनते। इसलिए मैं कहता हूँ हमेशा कि जो एवरेज पढ़ाई होती है ना दोस्तों, उसी से सिलेक्शन होता है, ठीक। जो हमसे बनता है, जो सबसे बनता है वो हमसे बनने चाहिए, उसमें किसी प्रकार की कोई गलती नहीं होना चाहिए, ठीक। बस दो चार क्वेश्चन, आठ दस क्वेश्चन का अंतर मार्जिन आता है और वहीं से सिलेक्शन हो जाता है, ठीक। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर था दोस्तों, लोहासुर को अपना देवता मानती है अगरिया जनजाति, ठीक। एक्चुअल में दोस्तों अगरिया दोस्तों याद रखना, आपने सुना होगा मध्य प्रदेश की जनजाति है गोंड जनजाति। कौन सी जनजाति है दोस्तों? गोंड जनजाति। और इसका विस्तार कहाँ पर होता है? नर्मदा घाटी जो होती है दोस्तों, इसके दोनों ओर ये गोंड जनजाति निवास करती है, ठीक है। तो इनका जो वर्गीकरण किया जाता है ना, दो आधार पर किया जाता है, एक व्यवसाय के आधार पर। व्यवसाय के आधार पर दोस्तों प्रधान होते हैं, ओझा होते हैं, ठीक है, अगरिया होते हैं, और एक होते हैं सोलह हस, ठीक। क्या होते हैं? सोलह हस। प्रधान जो होते हैं दोस्तों ये पूजा पाठ करते हैं, क्या करते हैं? पूजा पाठ। ओझा जो होते हैं दोस्तों तंत्र, तांत्रिक कार्य करते हैं, मतलब जंतर मंतर वाला। जो अगरिया होते हैं लोहे का काम करते हैं, मतलब लोहार होते हैं। और सोलह जो होते हैं दोस्तों ये बढ़ईगिरी करते हैं, मतलब लकड़ी का काम करते हैं, ठीक है। और संपत्ति के आधार पर दोस्तों दो और होते हैं, राजगोंड होते हैं और एक धुरगोंड होते हैं। तो राजगोंड मतलब जिसके पास ज्यादा संपत्ति और धुरगोंड मतलब जिसके पास कम संपत्ति, ठीक है। तो लोहासुर जो है दोस्तों याद रखना ये अगरिया जनजाति है, क्योंकि लोहे का काम करते हैं, ठीक। चलिए, अच्छा एक चीज और याद रखना, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? आपको पता है भील। और दूसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? गोंड। अच्छा एक और चीज याद रखना कि क्षेत्रफल आधारित अगर सबसे बड़ा जनजाति समूह पूछा जाए, समूह की बात हो जाए तो याद रखना दोस्तों समूह में गोंड जनजाति सबसे बड़ी हो जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई, गोंड जनजाति की उपजाति अगरिया है दोस्तों, और ये लोहासुर को अपना देवता मानती है। अगरिया जनजाति दोस्तों याद रखना उड़द दाल को शुभ संकेत के रूप में प्रयोग करती है, ये फैक्ट भी इंपॉर्टेंट है ना। गोंड जनजाति का सामाजिक और सांस्कृतिक अध्ययन प्रोफेसर श्यामाचरण दुबे ने किया है, very very most important question. और गोंड जनजाति में दोस्तों दूध लोटापा एक प्रथा होती है जो विवाह से संबंधित होती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोटमार का मेला कहाँ आयोजित होता है? तो ये होता है दोस्तों छिंदवाड़ा में, जाम नदी के किनारे, ठीक है। और एक जगह है दोस्तों पांढुरना, पांढुरना दोस्तों छिंदवाड़ा जिले में है, ठीक। अच्छा बड़ा शहर है, मैं देख चुका हूँ इस मेले को जाकर लाइव, ठीक है। बहुत खतरनाक मेला होता है, है ना, पत्थर चलते हैं, है ना। क्या होता है यहाँ पर एक नदी होती है और इधर से एक गांव वाले और एक उधर गांव वाले दोनों एक दूसरे को पत्थर मारते हैं। नदी में एक झंडा गड़ा रहता है, तो इसमें झंडे को गिराने की होड़ रहती है कि कौन गिराएगा, तो पत्थर मारते हैं। लेकिन वो क्या होते हैं, इधर वाले लोग जाते हैं तो उधर वाले आदमी झंडा को पत्थर नहीं मारते, आदमियों को पत्थर मारते हैं, कई के सर फूटते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा घायल होते हैं। पूरा प्रशासन छिंदवाड़ा जिले का उस दिन वहाँ लगा होता है, ठीक है। तो गोटमार मेला यदि इंटरेस्टेड हो गए तो आप जरूर जाना देखने के लिए, ठीक है। बहुत अच्छा मेला है, बहुत अच्छा तो नहीं है लेकिन एक पुरानी परंपराओं से संबंधित है, ठीक है। तो वहाँ पूरा प्रशासन भी सहयोग करता है और फिर लास्ट में प्रशासन के लोग जाते हैं और उनको समझाइश देते हैं और वो झंडा को फिर मैनेज करते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन होगा दोस्तों आपके क्या टोटल दस, है ना। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक जरूर करना, ठीक है। और दोस्तों अब समय नहीं बचा है आपके पास, एमसीक्यू जितने ज़्यादा लगाओगे आप उतने ज़्यादा फायदे में जाओगे, ठीक। चलिए, तो thank you, जय हिंद, जय भारत।